और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। लोकसभा चुनाव के बाद पहली बार पूर्व सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया तीन मंत्रियों के साथ पिछोर, खनियाधाना और शिवपुरी में लोगों से रूबरू हुए। शिवपुरी शहर में हमेशा बम्बई कोठी में लोगों की जनसुनवाई करने वाले सिंधिया ने पहली बार सर्किट हाउस में वन टू वन लोगों की समस्या सुनी और उनके समाधान की भी बात कही। सिंधिया का सत्कार ऐसा हुआ कि हवाई पट्टी से सर्किट हाउस की तीन किलोमीटर की दूरी तय करने में डेढ़ घंटे का समय लग गया। सिंधिया शाम सात बजे सर्किट हाउस आ गए और उन्होंने अपने लोगों के स्वागत की ऐसी होड़ लगी कि हवाई पट्टी से सर्किट हाउस तक तीन किलोमीटर आने में उन्हें पूरा डेढ़ घंटा लगा। शहर को फ्लैक्स और बैनर से कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं ने पाट दिया था। सर्किट हाउस पहुंचकर उन्होंने लोगों की समस्या सुनी और निराकरण का आश्वासन।
समस्या ये है मेरी कि लक्ष्मी निवास के आगे ज़मीन है, मेरी बहू का हिस्सा है उसमें। इनने शांति डॉक्टर ने और नत्थू गलार ने फर्जी दस्तखत करा के अपने नामांतरण करा ली। और हम अपना हिस्सा चाहते हैं जो है तो।
आप क्या चाहते हो? अब मेरी बात सुनो, सिंधिया जी ने आपको कितना समय दिया कुल?
हाँ है, हमको दिया पाँच मिनट, हाँ, दो दो मिनट, हाँ
पांच मिनट, दो मिनट, दो मिनट में उन्होंने आपकी पूरी बात सुन ली।
सुन ली और वो वहाँ पे भी दे दी उनको एस एस डी एम साहब से।
किस किस से कहा उन्होंने? ए डी एम साहब से कहा कि इसको सुने।
हाँ सुने, हाँ
आप संतुष्ट हो?
आप संतुष्ट हो? काम हो जाएगा आपका।
अब।
अफरोज जी, ये आप आज सिंधिया जी के पास मिलने आई हैं, क्या आपकी समस्या है?
मेरी समस्या ये है कि मैं मैं अकेली बच्ची घर में थी। मेरी बच्ची से मेरे पड़ोसियों ने चार लाख रुपया ले लिया। मैंने मेहनत मजदूरी कर कर के कमाए बच्चियों की शादी। मेरी चार बच्चियां, पड़ोसियों ने मेरी ने बच्ची से पैसा ले लिया कि मैं आपका घर बनवा दूंगी। मेरी ईंटें पटियां कंडे सारे बोरे भी लगा लिए, पैसा खा गई, अपना बना लिया घर।
तो महाराज से मिलनी क्या आप?
और घर
नहीं, आप ये बताओ, कोतवाली आप गई थी, कोतवाली में आता है,
चार साल से जा रहा है सर, हमारी कोई हमें बेइज्जत कर करके भगाते हैं, इनके फोनों से सुनते हैं
कोई सुनवाई नहीं है। आज आप महाराज से मिली हो, क्या आपको लगता है कार्रवाई होगी अब?
सर। अब इनके ही भरोसे आई हूँ चार साल से, तो मेरी कुछ उन्होंने जो बोली एस पी आई सब वो मिलेंगे, वो एस पी साहब को सर हमें रात दिन मारते हैं, हम बहुत परेशान हैं हम तो भैया।
क्या आश्वासन उन्होंने दिया है? अधिकारियों से मिले।
सर मैं जबराली माता पे रहती थी मैं, तो मंगल केवट और पार्वती और अनेक लोग लेके आए तो मेरी मारा पिट्टी करने लगे और और मुझे बहुत बुरी मारी साहब। मेरे खाने पीने का सब सामान भर ले गए भर ले गए मुझे भयंकर मारी।
हम्म
मुझे बचाने के लिए सीमा और ज्योति आई।
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, आप करेरा थाने गए होगे, आपकी सुनवाई नहीं हुई क्या?
थाने में रिपोर्ट करी थी आपने?
नहीं, उनकी उन मेरी सुनवाई नहीं की।
नहीं हुई।
नहीं।
अब आप सिंधिया जी से मिली हो, कितना आपको समय दिया उनने, पूरी बात सुनी आपकी?
तो उनने कहा कि मतलब मैं आपकी कार्रवाई करूँगा।
कौन से कहा उन्होंने?
हमसे उनसे कहा सर।
कार्रवाई हो रही है?
हाँ सर।
अभी तक थाने में कुछ नहीं हुआ?
सर अभी तक थाने में कुछ नहीं हुआ।
हाँ।
और सतीश धीमान जी जब मुझे हम थाने जाते हैं तो मुझे गाली देता है।
अब आ, अब आपको क्या लग रहा है, कार्रवाई होगी?
सर अब हुए और ना हुए, हम तो आए थे उनके बाप पे कि हमारी कार्रवाई हो जाए। हमारी सर गरीबी स्थिति हूँ मैं, मेरे पास पति भी नहीं है मेरे।
आपसे किसने बोला था कि यार सिंधिया जी आ रहे हैं और समस्या सुनाएंगे?
सर हमको यही यही बोला था, हम आए थे यहाँ पे इलाज कराने के लिए, तो सर उन्होंने हम आए थे ना तो उन्हें यही मालूम करा कि सिंधिया जी आ रहे हैं।
हाँ।
तो हम
आपको क्या लग रहा होगा काम?
सर आप तो हुए आप, अब मैं तो उनकी सहायता पे आई हूँ, अगर हो जाए तो ठीक है। सर मैं गरीबी स्थिति से हूँ।
मेरा नाम रक्षा ओझा है।
कहाँ से आई हैं आप?
हम गांव अलग अलग गांव से हैं, हम बहुत सारे बच्चे हैं, सभी साथ में हैं। हम यहाँ चार बजे आ गए थे और सभी साथ में हैं।
नहीं, क्या आपकी समस्या है?
हमारी समस्या ये है कि हमने दो हज़ार उन्नीस में बारहवां किया था और सभी की सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा प्रतिशत है और उनको पच्चीस हज़ार की जो राशि मेधावी छात्र छात्रा योजना की तरफ से पच्चीस हज़ार की राशि दी जाती थी, वो अभी तक नहीं मिली है।
मेधावी छात्र
जन सुनवाई में आपने कितने बार दिया?
कितने लोग हैं कुल
वो तो जिले से तो बहुत से लोग हैं।
जिले से? अच्छा, आप यहाँ कितने लोग आए?
हम लोग पच्चीस तीस पच्चीस।
जन सुनवाई में कितने बार
पहले कहाँ कहाँ आपने शिकायत की?
हमने कलेक्टर में की, जन सुनवाई में सब जगह आवेदन लगा चुके हैं हम।
आज आप सिंधिया जी से मिली, तो आपको कितना समय उन्होंने दिया?
हाँ। सिंधिया जी ने हमें मतलब थोड़ा सा समय दिया, उस, उन्होंने हमारी समस्या थोड़ा सा सुनने के बाद उन्होंने हमें शिक्षा मंत्री के पास भेजा, उन्होंने हमारी पूरी बात सुनी। हमें लगता है कि वो आगे कार्रवाई करेंगे।
आपको लगता है, विश्वास है?
हमें विश्वास है, हमारा हमारा बस ये हमें विश्वास है कि वो हमारा जो प्रॉब्लम है, हमारी समस्या है, वो आगे मुख्यमंत्री जी तक पहुंचाएं और वो हमारी समस्या का सभी निदान करें। धन्यवाद।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।